सीमा को गहनों से बड़ा प्यार था। उसे बचपन से ही सुंदर सुंदर हार, झुमके और पायल पहनने का शौक था। एक दिन वो अपने कमरे में बैठकर अपने सारे गहने देख रही थी। वाह वाह, एक तो मैं इतनी खूबसूरत हूँ, ऊपर से ये सब गहने मुझ पर और ज़्यादा अच्छे लगते हैं। ऐसा लगता है कि मानो इन्हें मेरे लिए ही बनाया गया हो। <laughs> सीमा की एक बुआ थी जो कि सीमा से बहुत प्यार करती थी। उनके पास एक सोने की बहुत सुंदर खानदानी पायल थी, जो बचपन से ही सीमा को बहुत ज़्यादा पसंद थी। पर मांगने पर भी सीमा की बुआ सीमा को वो पायल नहीं देती थी। एक दिन सीमा बुआ से मिलने उनके घर जाती है और उनसे शिकायत करने लगती है। बुआ जी, अब तो मैं बड़ी हो गई हूँ, अब तो मुझे वो पायल दे दो ना, वो मुझे कब से पसंद है। सीमा, मैं हमेशा तुझसे कहती आ रही हूँ कि वो पायल मैं तुझे तभी दूँगी जब तेरी शादी होगी। तेरी शादी पर मैं तुझे वो पायल तोहफे के रूप में देना चाहती हूँ, समझी? ओफो बुआ जी, तो एक पायल के लिए अब क्या मुझे शादी करनी पड़ेगी? ठीक है फिर तो यही सही, अब मैं जल्दी से शादी कर लूँगी। <laughs> मैं भी तो यही चाहती हूँ कि तू जल्दी से शादी कर ले और फिर मैं तुझे तेरी मनपसंद पायल तोहफे में दे दूँगी। कुछ ही दिन में सीमा पायल के लिए सचमुच में मनोज नाम के एक लड़के से शादी कर लेती है। शादी में बुआ जी सीमा को वो पायल तोहफे में दे देती हैं। शादी हो जाने के बाद सीमा एक दिन अपने कमरे में बैठकर अपने गहने देख रही होती है कि तभी उसकी ननद खुशी खुशी वहाँ आ जाती है। वाह भाभी, आपके पास तो कितने सारे गहनों के डब्बे हैं। लगता है कि आपके पास काफ़ी सारे गहने हैं। <laughs> हाँ खुशी, मुझे बचपन से ही सुंदर सुंदर गहने पहनने का बड़ा शौक था, इसीलिए मेरे पास इतने सारे हैं। आजा, मैं तुझे भी अपने सुंदर गहने दिखाऊँ। सीमा खुशी को अपने सभी गहने बारी बारी से दिखाने लगती है। वाह भाभी, ये सब गहने तो बड़े ही सुंदर हैं। <laughs> है भी तो ये मेरी पसंद ना, अच्छे तो होने ही थे। अरे मेरी गहनों की कलेक्शन में एक से बढ़कर एक आइटम है। मार्केट में कोई भी ऐसी डिज़ाइन नहीं जिस डिज़ाइन का गहना मेरे पास ना हो। तभी खुशी की नज़र सीमा की पायल के डब्बे पर पड़ती है। खुशी उसे खोल कर देखने लगती है। वाह भाभी, ये तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत सोने की पायल है। मैंने ऐसी पायल तो आज तक नहीं देखी। है ना, ये पायल मेरी बुआ ने मुझे शादी के तोहफे में दी थी। भाभी, वो मेरी एक दोस्त है, उसकी ना अभी जल्दी ही शादी होने वाली है, तो क्या मैं उसकी शादी में जाने के लिए आपकी ये पायल पहन सकती हूँ? क्या ये पायल? नहीं नहीं खुशी, तुम्हें और भी जो गहने मुझसे मांग कर पहनने हैं पहन लो, पर ये पायल मैं तुम्हें नहीं दे सकती, ये मेरे दिल के बहुत करीब है। खुशी सीमा से जिद करती है, पर सीमा उसे पायल देने से साफ़ मना कर देती है। इस बात से खुशी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। वो सीमा के सामने तो कुछ नहीं कहती, पर जल्दी से जाकर अपनी माँ, यानी कि सीमा की सास को सब बात बता देती है। सीमा की सास का नाम उर्मिला था। ओहो, इस सीमा की इतनी हिम्मत! मेरे ही घर में मेरी बेटी को पायल देने से इनकार कर दिया। अभी बताती हूँ इसे मैं तो। चल खुशी, अभी चल मेरे साथ, अभी दिलवाती हूँ तुझे मैं वो पायल। दोनों माँ बेटी सीमा के कमरे में जाती हैं। क्यों री बहू, तूने खुशी को पायल देने से मना क्यों किया? तेरी पायल मेरी बेटी खा थोड़ी जाएगी। एक बार पायल पहनकर वापस ही तो कर देगी ना। नहीं नहीं माँ जी, ऐसी कोई बात नहीं है, बस मुझे अपनी इस पायल से बहुत ज़्यादा प्यार है। मैं इन्हें नहीं देना चाहती, चाहे तो खुशी मेरा कोई भी और गहना ले ले। ओह, तो तू मेरा और मेरी बेटी का अपमान कर रही है, तेरी ये मजाल। नहीं माँ जी, मैं आप दोनों का अपमान नहीं कर रही हूँ, लेकिन इस खुशी को भी तो समझना चाहिए ना। किसी दूसरे की चीज़ के ऐसे पीछे नहीं पड़ना चाहिए। मैं नहीं देना चाहती उसे ये पायल। इतना सुनकर उर्मिला को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो सीमा को उसके ही कमरे की खिड़की से नीचे धक्का दे देती है। सीमा दूसरी मंजिल से गिरकर मर जाती है। तभी वहाँ मनोज आ जाता है और सब कुछ होते हुए देख लेता है। अरे बेटा चिंता मत कर, मैं तेरी दूसरी शादी करवा दूँगी। और जरा ये सब गहने तो देख जो सीमा छोड़ कर गई है, हमारा तो फ़ायदा ही हो गया। <laughs> खुशी लपक कर पायल का डब्बा उठा लेती है और अपनी माँ और भाई से कह देती है, माँ और भैया, ये पायल तो सिर्फ़ मेरा है, इस पर तो शुरू से ही मेरी नज़र थी। आप भले ही बाकी गहने अपने पास रख लो, लेकिन इस पायल को पहनकर तो मैं ही घूमूँगी सारे घर में।
<laughs> जरा संभल कर खुशी, कहीं ऐसा ना हो कि सीमा का भूत आए और तुम्हें ये पायल पहनकर छन छन करता।
मनोज की बात सुनकर तीनों हंसने लगते हैं। अच्छा चलो चलो, अब पहले उस सीमा की लाश को ठिकाने लगा दे और उसके घर में खबर कर दे। उर्मिला, खुशी और मनोज सब गहने बटोर कर अपनी अलमारी में रख देते हैं। उधर सीमा मरने के बाद एक चुड़ैल में बदल जाती है और वो उर्मिला, मनोज और खुशी को उसके गहने चुरा कर रखते हुए देख लेती है। ये देखकर चुड़ैल को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। ओहो, जरा देखो तो इन सबको, अभी मरे हुए मुझे पाँच मिनट भी नहीं हुए और इन सबने मिलकर मनोज की दूसरी शादी करवाने का सोच लिया, और तो और मेरी प्यारी पायल भी ले ली। वाह, छोड़ूँगी नहीं इन सबको मैं, और खास कर इस खुशी को। कुछ दिन तक तो चुड़ैल कुछ नहीं करती है और सब कुछ चुपचाप देखती रहती है, लेकिन एक दिन वो चुपके से खुशी के कमरे में घुस जाती है। चुड़ैल देखती है कि खुशी उसी की पायल पहनकर शादी में जाने के लिए तैयार हो रही थी। आहा, आखिर आ ही गया वो दिन। इस दिन का तो मैं कब से इंतज़ार कर रही थी।
खुशी जोर जोर से गाना गाने लगती है। वाह वाह वाह, इस साड़ी के साथ ये पायल कितनी जच रही है। चुड़ैल मन में सोचती है, वाह, मेरी पायल पहनकर शादी में जाएगी, आज इसे सबक सिखा कर ही रहूँगी। थोड़ी ही देर में खुशी, उर्मिला और मनोज तैयार होकर शादी में जाने के लिए घर से निकल जाते हैं। खुशी के पीछे पीछे चुड़ैल भी उसके साथ शादी में चली जाती है। शादी में पहुंचकर खुशी अपने दोस्तों से हंस हंस कर बात करने लगती है और मनोज और उर्मिला शादी का खाना खाने में लगे हुए थे। हा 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 हा, अब मेरी इतनी भी तारीफ़ मत करो, आज मेरी नहीं पूनम की शादी है, जरा उसकी तरफ़ भी तो देख लो, वो भी तो ठीक ठाक ही लग रही है आज। <laughs> ये सुनकर खुशी और उसके सभी दोस्त ज़ोर ज़ोर से हंसने लगते हैं। चुड़ैल खुशी, उर्मिला और मनोज को इतना खुश देखकर और भी ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और वो अपनी पायल में जादू कर देती है, जिससे खुशी हवा में उड़ने लगती है। पायल के साथ साथ खुशी भी हवा में इधर से उधर उड़ने लगती है। खुशी को हवा में उड़ता देख आधे लोग तो डर के मारे शादी से ही भाग जाते हैं और आधे लोग खुशी को देखने लगते हैं। उर्मिला और मनोज भी दौड़कर वहाँ आ जाते हैं। अरे रे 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 माँ, ये क्या हो रहा है? कोई बचाओ, कोई बचाओ मुझे। मैं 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 उड़ कैसे रही हूँ? मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा। अरे कोई मेरी बेटी को बचाओ, वो हवा में उड़ रही है। अरे कोई उसे नीचे उतारो। तभी चुड़ैल सबके सामने आ जाती है। चुड़ैल को देखकर उर्मिला और मनोज के साथ साथ वहाँ मौजूद सभी लोग डर जाते हैं। चुड़ैल हवा में लटकी हुई खुशी से पूछने लगती है, आ गया मज़ा, अब जल्दी से सबको बता कि तूने ये चोरी की पायल पहनी हुई है, वरना मैं तुझे वहीं हवा में मार डालूँगी, समझी? अरे रे रे, तुम कौन हो? कोई इस चुड़ैल को यहाँ से भगाओ और मुझे बचाओ, मुझे नहीं पता ये सब क्या कह रही है। तभी दो आदमी लाठियों से चुड़ैल को ज़ोर ज़ोर से मारने लगते हैं, जिससे चुड़ैल का जादू भी टूट जाता है और पायल के साथ साथ खुशी भी ज़मीन पर गिर जाती है। दोनों आदमी चुड़ैल को कसकर पकड़ लेते हैं और चुड़ैल हिल भी नहीं पाती है। फिर चुड़ैल गुस्से में ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगती है, छोड़ो छोड़ो मुझे, मैंने कुछ गलत नहीं किया है। गलत तो इस खुशी ने मेरे साथ किया है। अगर आज मुझे इंसाफ नहीं मिला तो मैं किसी को नहीं छोड़ूँगी। चुड़ैल की बात सुनकर वहाँ खड़े सभी लोग हैरान हो जाते हैं। एक लड़की जिसका नाम प्रिया था आगे बढ़कर चुड़ैल से पूछती है, ये सब क्या कह रही हो तुम? कौन हो तुम और खुशी ने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा? तभी चुड़ैल फिर से जादू करती है और जो आदमी उसको पकड़े हुए थे वो दूर जाकर गिर जाते हैं। चुड़ैल जल्दी से जाकर खुशी का गला पकड़कर उसे फिर से हवा में लटका देती है। बोल, बताती है सबको सच या मैं अभी तेरा सर धड़ से अलग कर दूँ? नहीं नहीं नहीं, मुझे छोड़ दो, मैं बताती हूँ, मैं सबको सच बताती हूँ, छोड़ दो मुझे प्लीज़, छोड़ दो। चुड़ैल खुशी को ज़मीन पर गिरा देती है। हाँ, ये चुड़ैल और कोई नहीं, मेरी भाभी है।
जिसको मैंने मेरे भाई और माँ के साथ मिलकर मार दिया था और ये पायल भी इसी चुड़ैल की है। तभी खुशी की माँ खुशी से बोलती है, अरे कलमुही, किसका इंतज़ार कर रही है तू? जल्दी से उसकी पायल निकालकर उसे वापस कर दे। खुशी डर के मारे वो जल्दी से पायल निकालकर चुड़ैल को दे देती है। ये लो, ये तुम्हारी पायल थी और इसे तुम ही रख लो, मुझे नहीं चाहिए, मुझे माफ़ कर दो। ये सुनकर चुड़ैल वो पायल खुशी से ले लेती है और उन्हें पहन लेती है। आखिरकार मेरी पायल वापस मेरे पास आ ही गई। पायल पहनते ही चुड़ैल वहाँ से गायब हो जाती है, पर खुशी के दोस्त पुलिस बुला लेते हैं और पुलिस खुशी और उसके पूरे परिवार को।